दोस्तों फेसकार के लिए काफी दूरतों से हमारे पास पेशन्ट आ रहे हैं और अच्छा रजल्ट आने के विज़ से और ये लोग एक दूसरे को जाके बताते हैं तो वो खुद तो आते हैं हमारे पास रजल्ट दिखाने के लिए बट वो दूसरे लोगों को भेज देते ह तो इसी तरह से हमारे पास आज रांची से एक शक्स आये हुए हैं और रांची पिछले दिनों में गल्द कारणों से न्यूज में रहा है बट रांची के लोग अच्छे हैं और यह भी डिफेंस फोर्स से आये हुए हैं तो इनके भी चेरे के उपर एकने सकार्ज हैं इनका नहीं दिखाएंगे तो इनके चेहरे के ऊपर भी एकने सकार जैसे कि आप देख रहें काफी गहरे रोलिंग सकार हैं और बॉक्सकार सकार हैं कई तरह के सकार हैं इन्होंने पी सी ए क्रॉस और डर्मा रोलर और कई कुछ वहां पर करवा के देखा है बट इन वो रिजल्ट न आपको पता है कि हम तीन या चार ट्रीटमेंट एक बार भी कर देते हैं तो इनके साथ भी हमने यही करना है कि सबसे पहले हम करेंगे MNRF उसके बाद हमने प्लानिंग है कि CO2 लेजर करेंगे इसके बाद डर्मा रोलर करेंगे और उसके बाद ये अल्टरा सॉनिक और RF फ्रिक्वेंसी वाला करेंगे और इसके साथ साथ हम केमिकल फील भी करेंगे तो 5-6 ट्रीटमेंट एक साथ देने से रिजल्ट काफी जल्दी आ जाता है और अच्छा आ जाता है तो यही रीजन है कि लोग एक ट्रीटमेंट करते हैं और एक ट्रीटमेंट करने के बाद फिर दूसर ट्रीटमेंट करते हैं तो यहा तीन हजार पे की ट्रीटमेंट रह जाती है, तो इतनी सस्ती ट्रीटमेंट कहीं भी पूरे इंडिया में नहीं हैं, तो वो हम सबसे सस्ती करने के लोगों को दूर से आना खलता भी नहीं हैं, और इनको रिजल्ट भी अच्छा मिल रहा है, तो आज हम इनका करेंगे, पहले MN-RF करेंगे, फिर CO2 लेजर करेंगे, हम आपके साथ शेयर भी करेंगे, आप देखते रही है, बने रही है हमारे साथ. So, यह है MN-RF, इसमें मल्टिपल नीडल स्किन के अंदर जाती हैं, और वहां जाके RF energy देती हैं. So, दोस्तो, now we are doing CO2 लेजर. CO2 लेजर से एक लेयर स्किन की उपर की चेंज होती है, इसमें बस एक ही खतरा होता है. कि डार्कनिंग कई बर हो जाती है, इसके इसके बाद दो ट्रीटमेंट और करेंगे. This is 40K, ultrasonic rejuvenation of the face. इसे sound waves है, जो चेरे के अंदर जाते हैं, इसको rejuvenation करते हैं, इसके टार्क और रिमोटर में ताफी मत दो मिलती है हमें. गरम गरम लगेगा अपर, गरम तो लग रहा है? नहीं लग रहा है. इसे रेडियो फ्रेक्वेंशी यह रेडियो फ्रेक्वेंसी प्रॉरी के टिशुश को हीट अप करती है। और इस्से नेच्चे की टिशुश हीट अप होके collagen formation करते हैं, इसे scar, eruvasion में, scar को रिमोबल करने में हमें मत बलती है. तो दोस्तों यह थे कुछ स्टेप्स हम हमने आपको दिखाए 5-6 ट्रेटमेंट हम ने कर दिए इससे पहले हमने फेस का स्क्रबिंग भी किया है वह आपको नहीं दिखाए गया तो फेस क्रब हो गया उसके बाद MNRF हो गया उसके बाद CO2 लेजर हो गया उसके दर्मरोलर हो इसके बाद MNRF हम जूज कर रहे हैं तो इससे इसके बाद हम केमिकल पील भी करेंगे तो इस सारी ट्रेटमेंट के साथ हमारा रिजर्ट काफी अच्छा बन जाता है और चेरा भी जवान जवान लगने लग जाता है जुरियां फाइन लाइन्स वगारा कम हो जाती है और अच्छा रिजर्ट आता है तो यही कारण है कि हमारी ट्रीटमेंट में रिजर्ट अच्छे आ रहे हैं और क्योंकि हमारे बेशन दूर से होते हैं तो विचारे जब ठीक हो जाता है उसके बाद वो इतनी हमारे बिल्याबूने खेचल या इतनी एफट नहीं लगाते कि दो बारा आते हमारे पास फोटो शूट करवाएं या हमें वो करें तो बट जो पेशन को रेफर कर देते हैं वो हमारे लिए मोर्ण सभीचन है वैसे हमारे पास जतनी भी पेशन आए हैं बैक फालो पे वह ने रिजर्ट सेक्शन में हमने डाल रहता है हमारी प्लेलिस्ट बढ सजार में हो जाता है यह ट्रिटमेंट जैसे हमने किये यह 10,000 है इस पी पांचे ट्रिटमेंट हमने एक साथ कर दिये तो पर ट्रिटमेंट पॉस्ट आपकी दो हजार के करिवा आ जाती है और हमारा वाट्सअप कॉंटक नमबर है 9256693516 धन्यवाद़